ओम शांति। मेरा अव्यक्त मीठा प्यारा बाप दादा, बहुत बहुत प्यार से देही अभिमानी स्थिति में स्थित होकर आज के प्राणेश्वर बाप दादा का महावाक्य सुनेंगे हम सभी। आज की तारीख चार फरवरी 2024, रिवाइज डेट है 31 जनवरी उन्नीस सौ अंठानवे। बाबा का का अव्यक्त मुरली का सार है, पास विद ऑनर बनने के लिए हर खजाने का अकाउंट चेक करके जमा करो। हर एक बाबा कहते पास विद ऑनर बनने के लिए हर खजाने का अकाउंट चेक करके जमा करो। पास विद ऑनर अर्थात विजयी रत्न आत्माएँ, जिसको बाबा बोलते हैं मुख्य अष्टरत्न आत्माएँ, जो हंड्रेड परसेंट विजयी बनती है। ऐसे 108 की माला को विजयी रत्न कहा कहे जाएँगे। तो हमें विजयी बनना है तो हर एक खजानों को बाबा कहते हैं चेक करो। आज बाप दादा हर एक छोटे बड़े चारों ओर के देश विदेश के बच्चों का भाग्य देखकर हर्षित हो रहे हैं। आज बाप दादा हर एक छोटे बड़े चारों ओर के देश विदेश के बच्चों का भाग्य देखकर हर्षित हो रहे हैं। ऐसा भाग्य सारे कल्प में सिवाय आप ब्राह्मण आत्माओं के किसी का भी नहीं हो सकता है। सारे कल्प पूरे पाँच हजार वर्षों में आप ब्राह्मण आत्माओं के सिवा किसी का भी नहीं हो सकता है। देवताएँ भी ब्राह्मण जीवन को श्रेष्ठ मानते हैं। हर एक अपने जीवन के आदि से देखो कि हमारा भाग्य जन्मते ही कितना श्रेष्ठ है। जीवन में जन्मते ही माँ बाप की पालना का भाग्य मिलता है। अभी संगम युगी जीवन में माँ बाप, अलौकिक माता पिता मम्मा बाबा की गोद मिलता है और निराकार बाप शिव बाप और साकार में माँ कहेंगे ब्रह्मा, तो इनका भी हम सभी बच्चों को सौभाग्य मिलता है अलौकिक माता पिता और स्वयं शिव बाबा भी माँ और पिता भी बन करके बच्चों को पालना देते साकार ब्रह्मा तन के द्वारा। तो ये बाबा कहते फिर पढ़ाई का भी भाग्य मिलता है, उसके आगे गुरु द्वारा मत व वरदान भी मिलता है। आप बच्चों को पालना, पढ़ाई और श्रीमत वरदान देने वाला कौन है? आप बच्चों को पालना, पढ़ाई और श्रीमत वरदान देने वाला कौन? परम आत्मा द्वारा यह तीनों बाबा कहते हैं प्राप्त है। पालना देखो परमात्मा पालना कितने थोड़े कोटों में से कोई को मिलती है, इसलिए सदा नशे में सदा भाग्य में रहना है कि हम सभी ब्राह्मण आत्माओं को कोटों में कोई और कोई में भी कोई बहुत थोड़ों आत्माओं को मिलता है, जो हम सभी इतने ऊंचे भाग्य के अधिकारी बनते हैं। परम शिक्षक की पढ़ाई आपके सिवाय और किसी को भी बाबा कहते नहीं मिल सकता है। परम शिक्षक की पढ़ाई हम सभी गिनी चुनी आत्माओं को ही प्राप्त होता है, मिल रहा है संगम युग में, और किसी को भी नहीं मिल सकता है। सतगुरु द्वारा श्रीमत वरदान आपको ही प्राप्त होता है। सतगुरु बाबा द्वारा श्रीमत और वरदान आप थोड़े से आत्माओं को ही बाबा कहते हैं प्राप्त होता है। तो अपने भाग्य को अच्छी तरह से जानते हो ना, अच्छी तरह से जानते हो ना, भाग्य को स्मृति में रखते हुए झूलते रहते हो ना, भाग्य को स्मृति में रखते हुए झूलते रहते हो ना, गीत गाते हो ना, वह मेरा भाग्य वाह और वह मेरा बाबा वाह, वह मेरा श्रेष्ठ तकदीर वाह का गीत गाते रहना है। वह संगम युग वाह का भी गीत गाना है। आगे बाबा कहते हैं, इस सारे मुरली का जो सार सुनते हैं हम सभी, उसमें से मुख्य पॉइंट है चारों ओर के परमात्मा पालना, पढ़ाई और श्रीमत। पढ़ाई पा, बाबा कहते पालना, पढ़ाई और श्रीमत के भाग्य के अधिकारी विशेष आत्माओं को सदा सोचना और स्वरूप दोनों समान करने वाले, जो हम सोचते हैं उसको स्वरूप में लाना है, प्रैक्टिकल जीवन में हमें उतारना है उसे। शिव बाबा कहते हैं बाप दादा कहते हैं, बाप समान आत्माओं को सदा परमात्मा विल पावर द्वारा स्वयं में और सेवा में सहज सफलता प्राप्त करने वाले निमित्त सेवाधारी बच्चों को सदा बाप को कंबाइंड स्वरूप में अनुभव करने वाले, सदा साथ निभाने वाले साथी बच्चों को। तो बाबा जैसे बच्चों को याद प्यार और नमस्ते करते हैं, जो बच्चे सदा निमित्त समझ करके चलते हैं, जो बच्चे सदा बाप को कंबाइंड रूप में अनुभव करते हैं, जो बच्चे सदा साथ निभाने वाले हैं, जो बच्चे सदा साथी रहते हैं, ऐसे बच्चों को बाप दादा का याद प्यार और नमस्ते। तो ऐसे मीठे मीठे प्यारे प्यारे बाप दादा को हम सभी रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते बाबा, नमस्ते, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। आज सदगुरु बाबा वरदान दे रहे हैं संबंध संपर्क में संतुष्टता की विशेषता द्वारा, संबंध संपर्क में संतुष्टता की विशेषता द्वारा माला में पिरोने वाले संतुष्ट मणि भव, संतुष्ट मणि भव। संबंध संपर्क में संतुष्टता की विशेषता, जितनी भी लोगों आत्माओं के संपर्क में हम आते हैं उन सभी आत्माओं को संतुष्ट करना है और उसी संतुष्टता के आधार से शिव बाबा कहते हैं तुम विजयी माला में पिरोने वाले संतुष्ट मणि बन जाएंगे। तो ऐसा वरदान अभी से हमें प्रैक्टिकल लाइफ में दिखाना है कि हर एक आत्माओं के संपर्क में आते हर प्रकार से उन्हें संतुष्ट करने का ही पुरुषार्थ करना है। तो बाबा आज वरदान दिए संतुष्ट मणि भव। सारे दिन में संतुष्ट मणि भव का वरदान हम सभी बार बार स्मृति में लाएंगे। विस्तार बाबा सिखा रहे हैं, समझा रहे हैं। संगम युग संतुष्टता का युग है। संपूर्ण संगम युग ही संतुष्टता का युग है। जो स्वयं से भी संतुष्ट हैं और संबंध संपर्क में भी सदा संतुष्ट रहते हैं, वह संतुष्ट करते हैं, वही माला में पिरोए जाते हैं। जो स्वयं से संतुष्ट, जो संबंध संपर्क में भी सदा संतुष्ट रहते हैं, वही बच्चे विजयी माला में पिरोए जाते हैं। क्योंकि माला संबंध से बनती है। अगर दाने का दाने से संपर्क नहीं है, है ना, नहीं हो तो माला बनने बनेगी नहीं।
इसलिए संतुष्ट मणि बनकर सदा संतुष्ट रहो और सर्व को संतुष्ट करो। संतुष्ट मणि बनकर अर्थात हर परिस्थिति में हमें संतुष्ट रहना है, चाहे कितना भी विघ्न आए, चाहे कैसी भी परिस्थिति हो, बाबा कहते वही बच्चे विजयी माला बनती हैं। तो इसलिए संतुष्ट मणि बनकर सदा संतुष्ट रहो और सर्व को संतुष्ट करो। परिवार का अर्थ ही है संतुष्ट रहना और संतुष्ट करना। यह है ईश्वरीय परिवार, यह है गॉडली परिवार। तो हमें इस गॉडली फैमिली में जो है सदा संतुष्ट रहना है, सर्व को संतुष्ट करना है। कोई भी प्रकार की खिटपिट ना हो, कोई भी प्रकार की असंतुष्टता ना हो, खिटपिट ना हो। तो आज सारा दिन मैं संतुष्ट मणि आत्मा हूँ और संतुष्टता के सागर बाबा से जो है हमें कंबाइंड रहना है, जो सारे संसार को संतुष्ट करने वाले हैं। तो ऐसे बाप दादा से कंबाइंड रह करके हमें विशेष जो है वरदान अपने जीवन में धारण करना है। संपूर्ण सदा संतुष्ट रहना, सर्व को संतुष्ट करना है। स्लोगन है, विघ्नों का काम है आना और आपका काम है विघ्न विनाशक बनना। विघ्नों का काम है आना और आपका काम है विघ्न विनाशक बनना। तो विघ्न तो आएंगे ही और अंत तक आएंगे, और हमारा काम है विघ्न विनाशक गणेश बनना। सारी शक्तियों को धारण करके विघ्न विनाशक गणेश बनना। अच्छा, ओम शांति।